हेलो गाइस, आज अपन पढ़ेंगे अर्जुन के बारे में। तो चलिए देखते हैं, अर्जुन का botanical name है terminalia arjuna और इसकी family है कॉम्ब्रिटेसी। इसके ras panchak की बात करते हैं तो उसका ras panchak L R six three one, मतलब इसके गुण है लघु और रुक्ष, कषाय रस इसका प्रधान रस है, विपाक है इसका कटु और वीर्य है इसका शीत। फिर बात करते हैं अर्जुन के प्रभाव की, तो अर्जुन प्रभाव से हृदय है। तो चलिए प्रभाव को थोड़ा सा समझते हैं। रस वीर्य विपाका नाम सामान्यम यत्र लक्ष्यते विशेषः कर्माणाम च एव प्रभावतस्य स स्मृतः। अर्थात रस, वीर्य और विपाक सामान्य रहने पर भी जहाँ कर्म में विशेषता होती है उसका कारण एक विशेष शक्ति होती है, तो उस विशिष्ट शक्ति को प्रभाव माना गया है। तो अपन ने पहले बात करी थी कि किंचित रसेन कुरुते कर्म वीर्येण च अपरम द्रव्यम गुणेन प्राकेण प्रभावेण च अपरम, मतलब कुछ द्रव्य रस से कार्य करते हैं, कुछ वीर्य से, कुछ विपाक से और कुछ प्रभाव से कार्य करते हैं। लेकिन रस से ज़्यादा बलशाली विपाक होता है, रस और विपाक से ज़्यादा बलशाली वीर्य होता है, रस विपाक और वीर्य इन तीनों से ज़्यादा बलशाली प्रभाव होता है। और प्रभाव एक विशिष्ट शक्ति होने के कारण अपना एक विशिष्ट कर्म दिखाता है और अर्जुन प्रभाव से हृदय होने के कारण रक्त व संस्थान में अपना विशिष्ट कर्म दिखाता है। फिर बात करते हैं इसके पर्याय की, तो सबसे पहला पर्याय है नदी सर्ज, अर्थात अर्जुन नदी नालों के किनारे अधिक पाया जाता है। ककुभ अर्थात विस्तृत होने के कारण, इंद्रदु बड़ा वृक्ष होने के कारण, वीर वृक्ष कांड इसकी दृढ़ होने के कारण और धवल अर्थात बाह्य त्वक इसकी श्वेत होने के कारण। चलिए फिर बात कर लेते हैं इसके स्वरूप की अर्जुन के। तो आप देख पा रहे होंगे फोटो में ये साठ से अस्सी फुट ऊंचा वृक्ष रहता है। इसकी कांड देखेंगे तो इसकी कांड बाह्य कांड जो रहती है, बाह्य त्वक सफ़ेद रहती है और चिकनी रहती है और भीतर से ये कोमल स्थूल और रक्तवर्ण की रहती है। फिर बात करते हैं इसके पत्रों की, तो उसके पत्र अमरूद के पत्र के सदृश रहते हैं, आयताकार रहते हैं, चार से छः इंच लंबे रहते हैं। फिर देखिए इसके पुष्प, तो पुष्प जो रहते हैं श्वेत या फिर पीताभ मंजरियों में लगे रहते हैं। फिर बात करते हैं इसके फल की, तो इसके फल कमरख के फल के सदृश होते हैं, किंतु आकार में छोटे होते हैं और इसके ऊपर की ओर मुड़ी धारियाँ रहती हैं। अब तो फिर बात करते हैं कमरख क्या होता है, तो कमरख को स्टार फ्रूट के नाम से जाना जाता है। स्टार फ्रूट इसको इसलिए कहा जाता है क्योंकि अगर अपन इसको बीच से बाइसेक्ट करेंगे तो इसमें स्टार जैसे दिखता है। तो इसी कमरख के फल के सदृश जो रहते हैं अर्जुन के फल रहते हैं। चलिए फिर बात करते हैं इसके दोष कर्म और aamayik prayog की। तो ये कषाय रस की प्रधानता से कफ शामक और शीत वीर्य होने से पित्त शामक होता है, तो ये कफ पैत्तिक रोगों में प्रयोग होता है। फिर बात करते हैं इसके बाह्य व संस्थान की, तो कषाय रस की प्रधानता से रक्त स्तंभन, व्रण रोपण और संधानी है। तो व्रणों में इसके स्वरस और चूर्ण का प्रयोग किया जाता है और संधानी होने से ये अस्थि भग्न में इसकी छाल का लेप प्रयोग होता है।
फिर बात करते हैं पाचन व संस्थान की, तो कषाय रस की प्रधानता से ये स्तंभन है, तो स्तंभन होने से रक्त अतिसार और रक्त अर्श में प्रयोग होता है। फिर बात करते हैं रक्त व संस्थान की, तो ये प्रभाव से हृदय था, तो हृदय होने से ये हृदय रोगों में प्रयोग होगा और हृदय की पोषण क्रिया को अच्छा करता है और इसी से हृदय पेशियों को शक्ति प्राप्त होती है। पेशी अर्थात मसल और हृदय पेशी हृदय की पेशी अर्थात कार्डियक मसल को शक्ति प्राप्त होती है। फिर ये कषाय रस की प्रधानता से रक्त स्तंभन होता है। फिर बात करते हैं इसके शोथ हर की, तो शोथ अर्थात इन्फ्लामेशन। अब इन्फ्लामेशन की पहली स्टेप ही होती है vasodilation. Vasodilation means widening of the blood vessels leading to the increase in the blood flow. जब तक ब्लड फ्लो इंक्रीज नहीं होगा तब तक इन्फ्लामेशन कॉज नहीं होगा। और ये कषाय रस की प्रधानता से रक्त स्तंभन है, अर्थात रक्त वाहिनियों के द्वारा जाने वाले रस का स्राव कम कर देता है। अब अगर स्राव कम हो गया है जिससे वह शोथ को दूर करता है और इसीलिए वह शोथ हर में प्रयोग होता है। फिर बात करते हैं श्वसन व संस्थान की, तो कषाय रस की प्रधानता से ये कफघ्न है, तो कफघ्न होने से ये रक्त पित्त और क्षयज काश में प्रयोग होता है। अब थोड़ा सा समझ लीजिए कि क्षयज काश क्या होता है। जब इंसान रक्त मिश्रित दुर्गंधित कफ को थूकता है, अर्थात रक्त के साथ जब कफ को थूकता है उसे क्षयज काश के लक्षण कहे गए हैं। और रक्त पित्त अर्थात पित्त द्वारा दूषित रक्त का बाहर निकलना ही रक्त पित्त कहा गया है। और इसके स्तंभन होने से रक्त का आना बंद हो जाता है, इसीलिए यह रक्त पित्त और क्षयज काश में प्रयोग होता है। फिर बात करते हैं मूत्र व संस्थान की, तो ये कषाय रस की प्रधानता से मूत्र संग्रहणी है, तो मूत्र संग्रहणी होने से प्रमेह में प्रयोग होता तो प्रमेह का लक्षण ही है प्रभूत अविल मूत्रता, अर्थात जब मनुष्य अधिक मात्रा में बार बार मूत्र का त्याग करता है उसे प्रमेह कहते हैं, तो मूत्र संग्रहणी होने से वो प्रमेह में प्रयोग होता है। उसके बाद बात करते हैं प्रजनन संस्थान की, तो प्रजनन संस्थान में कषाय रस की प्रधानता से स्तंभन है, तो स्तंभन होने से ये शुक्रमेह, तो शुक्रमेह अर्थात जब रोगी शुक्र के साथ अथवा शुक्र मिश्रित मूत्र का त्याग करता है उसे शुक्रमेह कहते हैं। तो शुक्रमेह में अर्जुन की छाल और श्वेत चंदन का क्वाथ दिया जाता है। उसके बाद ये रक्त और श्वेत प्रदर में भी प्रयोग किया जाता है। प्रदर अर्थात ल्यूकोरिया, वाइटिस और reddish discharge from the vagina of the female, इसमें भी इसका प्रयोग किया जाता है। त्वचा व संस्थान की बात करेंगे तो त्वक विकारों में जैसे कंडू आदि चर्म रोगों में प्रयोग किया जाता है। तापक्रम में ये ज्वरघ्न होने से जीर्ण ज्वर में प्रयोग किया जाता है। सात्मीकरण की बात करेंगे तो संधानी, संधानी की अपन ने पहले ही बात करी, संधानी होने से अस्थिभग्न में इसकी छाल का लेप का प्रयोग किया जाता है। मेदो रोग क्यों? क्योंकि ये लघु और रुक्ष होने से वात को बढ़ाने वाले होते हैं और वात को बढ़ाने के कारण ये मेद और कफ को, कफ का हरण करने वाले होते हैं, तो मेदोहर होने से ये मेद रोगों में प्रयोग होता है। और इसका प्रभाव हृदय होने के कारण, हृदय को पुष्ट करने के कारण ये बल्य है। फिर बात करते हैं कुछ इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की, तो सबसे पहला ये एंटीकोगुलेंट की तरह काम करता है।
दूसरा, ये अर्जुन हृदय का स्पंदन ठीक तथा सबल बनाता है। अर्जुन की त्वक का क्वाथ पीने से रक्त में बढ़ा हुआ कोलेस्ट्रॉल कम हो जाता है और थक्के हट जाते हैं, अर्थात कोएगुलेशन हट जाता है। उसके बाद इसका सेवन अल्सर वगैरह में भी किया जाता है। अस्थि भगने में अर्जुन की त्वक का सेवन दूध के साथ किया जाता है और अर्जुन की त्वक का काढ़ा पक्षाघात यानी कि पैरालिसिस में भी यूज़ किया जाता है। फिर बात करते हैं इसके केमिकल कॉम्पोजिशन की, तो इसके केमिकल कॉम्पोजिशन में अर्जुनेटिन है और फ्रेडेलिन है। prayojya ang इसका त्वक है। बात करते हैं इसकी मात्रा की, तो इसकी मात्रा में इसका चूर्ण तीन से छः ग्राम प्रयोग किया जाता है, क्वाथ पचास से सौ एम एल और स्वरस दस से बीस एम एल। इसके vishisht yog में देखेंगे तो अर्जुनारिष्ट है, अर्जुन घृत है, प्रभाकर वटी है। Thank you for listening.